साथियों, वीडियो आने में देरी हुई है, इसके लिए आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ, क्योंकि इस बीच पंडित सुंदरलाल जी की फैमिली से मिलना हुआ और उनके इंटरव्यू को मैंने अपने चैनल पर अपलोड किया है और मैं चाहता हूँ कि आप उनकी फैमिली के साथ किए गए इंटरव्यू को एक बार ज़रूर देखें। अभी से हम जो कहानी चल रही थी उसको कंटिन्यू करेंगे। साथियों, जब दौलतराव सिंधिया पूना में बैठा था और मार्क्विस वेलेस्ली चाहता था कि दौलतराव सिंधिया अपनी राजधानी में चला जाए, इसके लिए वेलेस्ली ने जितनी चालें चली थी वो सारी नाकाम हो रही थी। और इस बार वेलेस्ली ने एक नई चाल चली कि उसके राज्य की उत्तर पूर्वी सरहद पर अवध की समस्त अंग्रेजी सेना लाकर खड़ी कर दी थी, क्योंकि दौलतराव सिंधिया के पूना से हट जाने के बाद वेलेस्ली टीपू सुल्तान पर हमला करना चाहता था। इतना ही नहीं, वेलेस्ली ने इस समय तक पूरा इरादा कर लिया था कि टीपू से निपटने के बाद दौलतराव सिंधिया के साथ युद्ध कर दिया जाए, क्योंकि दौलतराव सिंधिया ही उस समय मराठा साम्राज्य के अंदर सबसे ज़बरदस्त नरेश था। इस काम के लिए वेलेस्ली ने भारत के दूसरे नरेशों को सिंधिया के विरुद्ध फोड़ने के प्रयत्न शुरू कर दिए थे। कर्नल पामर के नाम पत्र लिखने के बहुत पहले, अर्थात नवाब वजीर अली के पत्रों में वजीर अली और अंबाजी की साजिश का पता लगाने से भी पहले, वेलेस्ली ने कोलब्रुक नामक एक अंग्रेज को बरार के राजा के दरबार में अपना दूत नियुक्त करके भेजा था। कोलब्रुक को भेजने का उद्देश्य बरार के सैन्य बल का पता लगाना और टीपू तथा सिंधिया दोनों के विरुद्ध बरार के राजा के साथ गुप्त साजिश करना था। तीन मार्च सन 1799 से पहले वेलेस्ली ने कोलब्रुक को एक पत्र में लिखा था कि बरार के राजा का इलाका ऐसे मौके पर है कि दौलतराव सिंधिया के विरुद्ध बरार के राजा की मदद हमारे लिए विशेष उपयोगी साबित होगी। इसी पत्र में वेलेस्ली ने कोलब्रुक को लिखा था कि तुम्हें जिस बात की ओर लक्ष्य रखना चाहिए वह यह है कि बरार के राजा, निज़ाम और कंपनी तीनों के बीच सिंधिया और टीपू के विरुद्ध एक इस तरह की संधि हो जाए जिसमें बाजीराव पेशवा भी जब चाहे शामिल हो सके। किंतु इसी पत्र में वेलेस्ली ने यह भी लिखा था कि बरार के राजा अथवा पेशवा या निज़ाम से संधि के विरुद्ध एक ऐसी संधि का प्रबंध करना जिसमें सिंधिया का नाम आता हो बुद्धिमत्ता नहीं है। इस बार बरार के राजा के भाव जानने के लिए जो कुछ आप शुरू में कार्रवाई करें वह भी बहुत सावधानी से करनी चाहिए। हमें दिखलाना केवल यही चाहिए कि हमें डर टीपू सुल्तान से है और यद्यपि संधि में आमतौर पर संधि करने वाली शक्तियों का कोई और शत्रु ये शब्द भी ले लेना चाहिए, फिर भी अभी कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जिससे सिंधिया का नाम सामने आ सके। इसलिए राजा के सामने आपको एक ऐसी संधि पेश करनी चाहिए जिसका वर्तात और खुला उद्देश्य केवल टीपू सुल्तान के हमला करने की सूरत में कंपनी और राजा के एक दूसरे की सहायता करने के वादे को साफ और मजबूत कर लेना हो, किंतु संधि के शब्द ऐसे रखे जाएं कि यदि हस्ताक्षर होने से पहले आवश्यकता पड़ जाए तो सिंधिया का नाम बीच में जोड़ा जा सके।
साथियों, वास्तव में टीपू बरार के राजा या अंग्रेज़ों दोनों में से किसी पर भी हमला करने वाला नहीं था और न दौलतराव सिंधिया उस समय तक किसी तरह का इरादा अंग्रेज़ों के विरुद्ध कर रहा था। हमें याद रखना चाहिए कि वज़ीर अली के पत्रों की गप भी इसके बाद की गढ़ी हुई थी, किंतु अंग्रेज़ टीपू और दौलतराव दोनों के नाश का इरादा कर चुके थे। वेलेस्ली यह भी जानता था कि नागपुर के राजा भोंसले को निर्दोष दौलतराव के विरुद्ध खुले तौर पर फोड़ सकना इतना आसान नहीं है। ऊपर से अभी तक दौलतराव के साथ वेलेस्ली मित्रता दर्शा रहा था, इसलिए वह इस धोखे से दौलतराव के विरुद्ध दूसरों की सहायता को पक्का कर लेना चाहता था। तीन मार्च सन 1799 को वेलेस्ली के एक प्राइवेट पत्र हैदराबाद के रेजिडेंट कप्तान कर्कपैट्रिक को लिखा गया था, जिसके साथ उसने पामर और कोलब्रुक दोनों के अपने पत्रों की नकलें नत्थी की थी। कोलब्रुक को नागपुर भेजने का जिक्र करते हुए वेलेस्ली ने कर्कपैट्रिक को लिखा था कि अच्छा यह होगा कि बरार के राजा और कंपनी के बीच यह संबंध हैदराबाद दरबार को बीच में लेकर पक्का किया जाए और अंत में शायद सिंधिया तथा टीपू दोनों के विरुद्ध एक परस्पर सहायता की संधि कर ली जाए। जब तक मैसूर युद्ध समाप्त न हो जाए, तब तक सिंधिया के साथ लड़ाई छेड़ना ठीक नहीं है। साथियों, इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। इस घटना के बाद आगे क्या हुआ, इसकी बात आपको अगली वीडियो में जानने को मिलेगी। फिलहाल इतना ही, आपसे फिर मुलाकात होगी। नमस्कार।